Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT चली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Manual Accounting से Computer Accounting में Shift करने पर आने वाली समस्याओं और उनके समाधान के बारे में हमें विश्वास है कि अभी तक हमने आपको जो भी समझाया है वो आपको समझ में आया होगा और आपने उसके अच्छे से Practice भी की होगी हम चाहते हैं कि अभी तक आपने जो भी सीखा है उसका एक टेस्ट लिया जाए क्योंकि आप टेस्ट देंगे तो आपका भी confidence बढ़ेगा इसे उद्देश से हम दो वीडियोस में कुछ ऐसा कर रहे हैं जिससे आपका टेस्ट भी हो जाए साथ ही आप कुछ नई बातें भी सीख जाएं फिर इन दो वीडियोस के आधार पर ही हम आपको कुछ महतुपून रिपोर्ट्स जैसे trial balance, profit and loss account और balance sheet के बारे में भी समझाएंगे और इनके साथ ही हमारा teleprime का basic level पुरा हो जाएगा और हम intermediate level पर काम शुरू कर सकेंगे हो सकता है इस वीडियो के अनुसार आपको काम करना थोड़ा कथिन लगे पर practical life में तो इससे भी ज्यादा कथिन काम करना पड़ेंगे इसलिए धैरे के साथ समझने और करने का प्रयास करें इस वीडियो में हम आपको एक नई company बना कर उसमें opening balances डालते हुए लेजर्स और stock items बनाना बताएंगे और ऐसा करते हुए क्या समस्याँ आ सकती है ये भी आपको बताएंगे तो आईए शिरू करते हैं सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि टैली में किसी भी नई company को बनाते समय opening balance की क्या-क्या स्थितियां हो सकती है पहली है जब हम कोई नया व्यापार या website शुरू करते हैं तो लेजर्स बनाते समय उनका कोई opening balance नहीं होता है opening balances सिर्फ पहले से चल रहे व्यापार या website के ही होते हैं दूसरे स्थिति यदि आप manual accounting कर रहे हैं और वित्तिय वर्ष के बीच में ही टैली में accounting प्रारंब कर देते हैं तो पहले आपको manual account के सभी लेजर्स यानि जितने भी liabilities, assets, income और expenses के लेजर्स हैं उनके balance की एक सूची बनाना होगी इसी सूची को trial balance कहते हैं फिर उन सभी balance को tally में लेजर बनाते समय ओपनिंग balance में डालना होगा तीसरे स्थिति यदि आप किसी वित्य वर्ष की समापती तक manual accounting कर रहे हैं और अगले वर्ष के आरंब से computer accounting शुरू करते हैं तो सिर्फ liabilities और assets के balance होते हैं income और expenses के कोई balance नहीं होते हैं आई ऐसे अच्छे से समझ लेते हैं जब आप किसी company की manual accounting कर रहे होते हैं और किसी वित्य वर्ष के समापत होने पर नए वित्य वर्ष से computer accounting शुरू करते हैं तो जैसा कि हमने आपको पहले manual accounting की process के बीच बताया था कि trial balance की सहायता से trading and profit and loss account बनाया जाता है और उसमें income और expenses के सभी खातों को transfer कर दिया जाता है जिसके कारण ये खाते यानि कि income और expenses के खाते समापत हो जाते हैं और ये ही कारण है कि वित्य वर्ष के अंत में जो भी balance sheet बनती है उसमें सर्फ liabilities और assets के wages के balance ही रहते हैं ये balance समापत हुए वर्ष के लिए closing balance होते हैं और इन्हें ही यानि liabilities और assets के wages के balance ही अगले साल के opening balance के रूप में टैली में नई company बनाकर लेजर बनाते समय opening balance में डालने होते हैं यहाँ पर हम आपको बता दें कि यदि आप अच्छे से accounting सीखना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो सीरीज की शुरू की 10 वीडियो जिसमें पहली वीडियो इस सीरीज का परिचर है और उसके बाद की 9 वीडियो जिनमें basic terminology of accounting यानि manual accounting के बारे में basic जानकारी दी गई है वो जरूर देखें आएए अब आगे बढ़ते हैं हमारी एक company है जिसमें हम वित्तिय वर्ष 2020-21 में 30 सेटमबर 2020 तक manually हिसाब किताब रखते थे और इसी वित्तिय वर्ष के बीच में एक October 2020 से हम अपने हिसाब को computer में टेली software द्वारा maintain करना चाहते हैं इसके लिए हमने 30 सितमबर 2020 को manual accounting के सभी accounts यानि legers के जो भी balance हैं वो सब एक स्थान पर लिख लिए हैं और जैसा कि हमने आपको बताया था कि इस तरह के balance जब एक स्थान पर रखे जाते हैं तो वो उस दिन का trial balance कहलाता है trial balance के नीचे ही हमने हमारे पास 30 सितमबर 2020 को जो stock है उसकी details भी दी है यह stock 30 सितमबर 2020 का closing stock कहलाएगा और इस stock की total value भी यहां हमने trial balance में लिख दी है 30 सितमबर 2020 का trial balance एक अक्टूबर 2020 को computer accounting के लिए opening trial balance माना जाएगा और इन सभी balances को हमें tally में company बना कर ledgers बनाते समय ओपनिंग balance के रूप में डालना होगा इसी तरह 30 सितमबर 2020 का closing stock एक अक्टूबर 2020 को computer accounting के लिए opening stock माना जाएगा और stock items बनाते समय सभी stock को quantity और rate सहित opening balance में डालना होगा तभी हम उस company में आगे काम कर सकेंगे आपको काम करने में सुविधा हो इसके लिए हम इस opening trial balance के सभी layers को और stock items को उनकी प्रकृती यानि nature के अनुसार groups और subgroups के साथ दिखा रहे हैं इसका PDF हम नीचे description में भी दे रहे हैं जिस पर आपको हमारे बताए अनुसार स्वर विवेक से काम करना है और उसका जो result है उसका भी हमने PDF दिया है सबसे पहले हम electronics house के नाम से company बना रहे हैं इसमें financial year beginning from में एक अपरेल 2020 रखेंगे और books beginning from में एक अक्टूबर 2020 लेंगे क्योंकि हम एक अक्टूबर से computer accounting शुरू कर रहे हैं company create होते ही company created successfully की pop-up screen आ रही है जिसमें company के features भी दिखाई दे रहे हैं चूंकि अभी हमने आपको bill wise entry और GST के बारे में कुछ भी name सिखाया है इसलिए इन options को no करेंगे अब इस screen को accept कर लेते हैं देखिए trial balance में lasers के नाम उनका balance और वे किस groups से संबंधित हैं ये दिखाई पड़ रहा है अभी हम दो lasers cash और opening stock को छोड़ कर बाकि सभी lasers opening balance डालते हुए बना रहे हैं सबसे पहले हम capital account बना रहे हैं देखिए जब हमने capital account का opening balance टाइप करके enterprise किया तो उसके आगे अपने आप credit आ गया है इसका करण ये है कि यहां under में हमने capital account group select किया है जो कि liabilities के अंतरगत आता है और ये टली को पता है और आपको भी मालूम होना चाहिए कि liabilities और income के खातों के balance prior credit होते हैं इसी तरह assets और expenses के खातों के balance prior debit होते हैं यही कारण है कि जब आप under में group select करते हैं तो उसके अनुसार ही नीचे opening balance में debit credit अपने आप आ जाता है आप चाहे तो इन्हें बदल भी सकते हैं चलिए अब एक खास बात समझ लेते हैं देखिए उपर right side में corner पर total opening balance लिखा हुआ है जब हम किसी भी खाते में opening balance type करेंगे और enter press करेंगे तो उसका प्रभाव यहां दिखाई पड़ेगा जैसा कि अभी हमने capital account में opening balance डाल कर enter press किया तो वो यहां भी credit में दिखाई दे रहा है ध्यान रखिए हम जो भी ledger नई company में बनाते जाएंगे ध्यान रखने के लिए हमारे opening trial balance में उसका color red करते जाएंगे अब हम mobile का भी एक ledger बना लेते हैं देखिए जैसे ही हमने opening balance डाल कर enter press किया यहां पर अपने आप DR आ रहा है क्योंकि हमने under में fixed assets group select किया है जो कि assets के अंतरगत आता है और जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि assets के balance prior debit होते हैं देखिए जैसे हमने ledger में opening balance डाल कर enter press किया debit balance होने के कारण यहां उपर total opening balance में भी वही amount debit में भी आ गया है इसी तरह हम जब भी कोई ledger बना कर opening balance डालेंगे उसका प्रभाव यहां दिखता रहेगा साथ ही debit और credit दोनों का difference इनके नीचे दिखता रहेगा और जब दोनों का balance बराबर हो जाएगा तो difference शून्य हो जाएगा ध्यान रखें debit credit दोनों पक्ष बराबर होने यानि difference शून्य होने पर ही हिसाब सही माना जाता है इसे तरह हमने दो लेजर्स opening stock और cash को छोड़ कर बाकी सभी लेजर्स बना लिए हैं आप भी इसी तरह opening stock और cash को छोड़ कर बाकी सभी लेजर्स single ledger या multiple ledger creation की सहाथा से बना लें चले अब आगे बढ़ते हैं जैसा कि आप जानते ही हैं कि cash का ledger टैली में पहले से बना हुआ होता है उसे बनाना नहीं पड़ता तो अब हम alter की सहायता से cash के ledger में alteration करके opening balance डाल देते हैं और enterprise करके आगे बढ़ते हैं देखे cash का opening balance डालने के बाद भी यहाँ उपर 5,34,000 का credit difference आ रहा है यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि हम opening stock को छोड़कर बाकी सभी ledgers बना चुके हैं चलिए अब यह जो difference दिखाई पड़ रहा है इसे reports के अंतरगत trial balance पर चलकर भी देख लेते हैं trial balance को हम आगे detail में बताएंगे अभी जितना जुरूरी है उतना समझ लेते हैं trial balance देखने के लिए gateway of tally पर dk प्रेस करें फिर t प्रेस करें फिर f2 प्रेस करें अब जिस तारिक का opening balance आप देखना चाहते हैं वो तारिक डालें जैसे कि यहां हमने इस company में एक October से काम शुरू किया है तो हम from और two में एक October डाल रहे हैं alter और f5 keys को प्रेस करें अब f12 key को प्रेस करें show opening balance को yes कर दें क्योंकि अभी हमने जो opening balance डाले हैं हम उन्हें देखना चाहते हैं और show closing balance को no कर दें और इस window को accept कर लें देखे एक October की पूरी details आ रही हैं और इसमें भी difference in opening balances के अंतरगत वही amount दिखाई पड़ रहा है जो हमने cash का ledger alter करते समय टोटल opening balance में दिखा था इस trial balance को अच्छे से देखने के लिए यहां जिन subgroups के अंदर ledgers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं उन पर जाकर shift के साथ enter press करें यह देखिए सभी groups, subgroup और ledgers के साथ उनके opening balance भी दिखाई पड़ रहे हैं जब trial balance में इस तरह का difference आता है तो उसके कुछ कारण होते हैं जैसे हमारे पास opening trial balance में जो ledgers हैं उनमें से कोई ledger हम tally में बनाना भूल गए हैं या किसी ledger के opening balance में हमने गलत amount डाल दिया है या किसी ledger में opening balance डालने के बाद debit या credit सिलेक करने में कोई गलती हो गई है या फिर हमने company में inventory के खाते यानि stock items नहीं बनाए हैं क्या बनाकर उनमें balance नहीं डाला है या गलत balance डाल दिया है यदि आपके opening trial balance में इस तरह का difference आ रहा है तो आप इन steps का अनुसरन करते हुए उसे ढून सकते हैं अभी हमारे इस difference का कारण ये है कि हमने company में inventory के खाते यानि stock items बनाकर उनमें balance नहीं डाला है तो आएए हम stock items के साथ ही stock के subgroups, groups और units बनाकर उनमें opening stock डाल लेते हैं हम आपको stock items, stock groups और units बनाना पहले ही सिखा चुके हैं देखिए हमने सभी stock items उनके subgroups और groups बना लिये हैं साथ ही उनका opening stock भी डाल दिया है अब इसे हम except कर लेते हैं ये देखिए, accept करते ही chart of accounts आ रहा है जिसमें सभी groups, subgroups और उनके अंतरगत बने stock items दिखाई दे रहे हैं यहां समझने की बात यह है कि opening trial balance में यह जो opening stock का amount दिख रहा है उसे हमने tally में कहीं भी नहीं डाला है क्योंकि जैसे ही हम tally में सभी stock items बनाकर उनका opening balance डालते हैं यह amount हमारे tally के trial balance में अपने आप calculate होकर आ जाता है वास्तों में यह सभी stock items के opening balance का total है चलिए वापस से opening trial balance देख लेते हैं देखिए यहां opening stock में वही amount आ गया है जो हमारे stock items का था और अब यहां कोई difference भी नहीं है मतलब हमने सभी ledgers और stock items सही धन से बना लिये हैं अब हम इस company में आगे काम कर सकेंगे इसका PDF भी हम नीचे description में दे रहे हैं आप ही इसी तरह से पुरा काम करें और फिर PDF से मिला लें यदि कुछ गलती दिखे तो फिर से पुरा चेक करें या नई company बना कर काम करें इस वीडियो में हमने आपको बताया manual accounting से computer accounting में shift करने पर आने वाली समस्याओं और उनके समाधान के बारे में इसके बाद वाली वीडियो में हम इसी company में कुछ transactions record करके बताएंगे